हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और ये है last major Android 12L update Evolution X के ऊपर, क्योंकि इसके बाद आपको जस्ट सिक्योरिटी पैच लेवल के अपडेट्स देखने को मिल जाएंगे। थोड़ा कर्नल अपस्ट्रीम्ड हो सकता है आने वाले अपडेट्स के अंदर, बट इसके अंदर ऑलमोस्ट काफ़ी सारी चीज़ें फिक्स्ड आपको मिलेगी जब आप इसका चेंज लॉग वगैरह चेकआउट करोगे। अब इस वीडियो के अंदर आपको मैं बताता हूं कि इसके अंदर क्या कुछ चीज़ें आपको मिलती हैं। वैसे नया कुछ चेंज नहीं किया गया, वैसे ऑप्टिमाइजेशन जो है वो आपको इस वीडियो के अंदर पता चल जाएगी। सबसे पहले बात करेंगे अबाउट फ़ोन पेज की। तो अबाउट फ़ोन पेज के अंदर एंड्रॉयड 12 है, उसके बाद evolution X version 6.7 Eve Raphael official update है, अगस्त का सिक्योरिटी पैच लेवल है, उसके बाद जो सोवियत स्टार कर्नल है वो अपस्ट्रीम्ड है अगस्त 17 के लेटेस्ट बिल्ड से, और उसके बाद बिल्ड भी आपको सेम अगस्त 17 से Updated मिलेगा, और सिलनिक स्टेटस आपका एनफोर्सिंग है। और एक चीज़ अगर आपने मिस कर दी हो वो है एवोल्यूशन एक्स का एंड्रॉयड 13 अपडेट, जिसका वीडियो मैंने अपलोड कर दिया था कल ही, तो आप उसको ज़रूर से चेकआउट कर सकते हो। काफ़ी सारे वैसे इंटरेस्टिंग चीज़ें तो नहीं मिलती, बट डेफिनेटली जो उसका सेकंड अपडेट है वो भी आ चुका है, बट मैं next update most probably review करने की कोशिश करूंगा। इसको मैं स्किप कर रहा हूँ सेकंड अपडेट को। वैसे काफ़ी सारी चीज़ें फिक्स हो चुकी हैं, बट मैं वेट करूँगा नेक्स्ट अपडेट का और उसको हम रिव्यू करेंगे, क्योंकि अभी काफ़ी सारी चीज़ें आ चुकी हैं। अब सबसे पहले रोम के अंदर आपका जो डिवाइस है एज ऑलवेज सर्टिफाइड है, वाइड वाइन एल वन आपको मिलेगा। एफ टू एफ एस के अंदर आप इसको फ्लैश कर सकते हो। गूगल फोटोज़ के अंदर स्पूफिंग है, maximum charging speed three thousand milli ampere के आसपास है। एंड लिटरली चार्जिंग के टाइम में फर्स्ट टाइम जब मैंने इसको चार्ज पे लगाया तो जो टेम्परेचर था वो 38 डिग्री के आसपास था। अब जब मैंने सेकंड टाइम इसको यहाँ पर चार्ज करने की कोशिश की ना, तो यहाँ पर जो टेम्परेचर है 42 43 डिग्री के आसपास चला जा रहा था, as you can see. Sorry, ये वाला आपको ग्राफ नहीं दिखाना, यहाँ पे एक और ग्राफ मैंने यहाँ पर देखा था, तो ये आप चेक कर सकते हो 44 डिग्री के आसपास टेम्परेचर चला गया एंड जो चार्जिंग स्पीड थी वो स्लो हो रही थी। तो ये इशू में भी आपको भी फेस करना पड़ सकता है, चार्जिंग के टाइम में आपको हीटिंग इश्यूज आ सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर जो सी पी थ्रॉटलिंग ग्राफ है इसमें 88% तक सी पी थ्रॉटल हो जाता है, टू लाख टू थाउजेंड के आसपास मैक्सिमम जी I P S और वन लाख एटी थ्री थाउजेंड के आसपास एवरेज जी I P S मिलेंगे। और ये गीक बेंच 5 के स्कोर्स हैं जो थोड़े से लोअर साइड में बोलना चाहूँगा। और यहाँ पर वाइल्ड लाइफ टेस्ट के अंदर स्कोर्स आपको ये वाले मिल जाते हैं। रोम में जो स्टॉक कैमरा है सेम एज ऑलवेज आपको लीनीज ओएस का मिलता है, आप कोई भी जी कैम ट्राई कर सकते हो। गेम स्पेस का आपको आइकॉन देखने को मिल जाएगा। नाउ स्मूथनेस की बात करेंगे, क्विक सेटिंग पैनल के अंदर कोई भी लैग स्टटरिंग वगैरह आपको यूआई के अंदर नहीं आने वाला। So in terms of UI experience आपको काफ़ी स्टेबल सा एक्सपीरियंस यहाँ पर होने वाला है। उसके बाद ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की speed as you can see, यहाँ पर आपको लिटरली कोई भी लैग वगैरह देखने को नहीं मिलता। जो स्पीड है, जो रिस्पॉन्सिवनेस है यूआई की, लिटरली आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। बट स्टिल थोड़े थोड़े बग्स अभी भी इसके अंदर प्रेजेंट है, जैसा मैंने आपको बताया चार्जिंग के टाइम में हीटिंग इश्यूज और गेमिंग का क्या हाल है उसकी बात करेंगे। लेफ्ट साइड में जो गूगल कार्ड्स है इसकी ऑप्टिमाइजेशन आप चेक कर सकते हो, कोई भी आपको स्टटरिंग वगैरह नहीं आने वाली। सो काफ़ी अच्छे से आप यहाँ पर जो है स्क्रोलिंग वगैरह कर सकते हो।
अब यहाँ पर जो पिक्सल लॉन्चर है उसके अंदर ये वाला बग आपको फिक्स्ड भी देखने को मिलता है। अब अगर आप आ जाते हो यहाँ पर एफओडी के स्पीड के ऊपर, तो एफओडी की जो स्पीड है वो आपको मैं दिखा देता हूँ। सबसे पहले स्क्रीन ऑन के साथ में चेकआउट कर लेते हैं। तो स्क्रीन ऑन के साथ में ना थोड़ा सा आपको वैसे इशू आ सकता है I guess. सो आप चेक कर सकते हो कुछ इस तरीके से स्पीड मिल जाती है। फर्स्ट टाइम मेरे को आया था एंड सेकंड टाइम कोई भी प्रॉब्लम आपको यहाँ पर नहीं आने वाली है। एज यू कैन सी आपका जो एफओडी है वो काफ़ी अच्छे से यहाँ पर वर्क कर रहा है। स्पीड आपको एक्सीलेंट देखने को मिल जाएगी दोनों ही कंडीशंस के अंदर, बट समटाइम्स एक्यूरेसी के रिगार्डिंग यहाँ पर प्रॉब्लम आ जाती है, या तो फिंगरप्रिंट कोई मिस हो गया होगा या फिर जो है आपको इशू ROM साइड से भी देखने को मिल जाएगा। बाकी आप यहाँ पर चेक करोगे तो यहाँ पर ऑलमोस्ट जो इवॉल्वर है इसके अंदर सभी चीज़ें सेम मिलती हैं। आप इसका जो प्रीवियस वीडियो है ना वो चेकआउट कर सकते हो, उसके अंदर मैंने सभी चीज़ें आपको एक्सप्लेन की हैं, क्या कुछ आपको नया मिलता है, क्या कुछ चीज़ें आपको चेंज हुई है। तो वैसे ऑप्टिमाइज्ड हुआ है चीज़ों के अंदर, वैसे इवॉल्वर के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें ऐड हुई हैं, वैसे ऐड नहीं हुई आप उनको बोल सकते हो, थोड़ा उनको ऑप्टिमाइज़ किया है, कुछ नए चेंजेस आपको छोटे मोटे मिल जाते हैं जो कि मैं आपको शो नहीं करूँगा क्योंकि ज़्यादा मेजर इंप्रूवमेंट्स आपको इस अपडेट के अंदर भी देखने को नहीं मिलती अगर आप फीचर्स की बात करना चाहते हो तो। अब आ जाएंगे गेमिंग परफॉर्मेंस के ऊपर। तो लिटरली मैंने लास्ट अपडेट आपको जब रिव्यू करके दिया था Android 12L का, तो उसके अंदर ना वैसे टेम्परेचर थोड़ा सा राइज हो जाता था, इवन 43 डिग्री के आसपास भी चला जाता था, बट डेफिनेटली वहाँ पर ना थोड़ा सा फ्रेम ड्रॉप काफ़ी माइनर होता था। बट इस अपडेट के अंदर मैं ये वाला जो अपडेट आपको बिल्कुल भी गेमिंग के लिए रिकमेंड नहीं करूँगा। सबसे पहले आपको उतना रिस्पॉन्सिवनेस इस ROM के अंदर फ़िलहाल अभी नहीं देखने को मिलता जितना पहले प्रीवियस अपडेट्स के अंदर था। अ, ये वाला जो अभी मैंने प्रीवियस अपडेट रिव्यू किया उससे पहले एक दो अपडेट्स हैं उनके अंदर था, तो वहाँ पर आप जो है शिफ्ट हो सकते हो अगर आप गेमिंग ही करना चाहते हो इस ROM के ऊपर, क्योंकि प्रीवियस अपडेट के अंदर सिर्फ माइनर यहाँ पर जो है लैग स्टटरिंग मेरे को मिल रही थी गेमिंग के अंदर, बट इसके अंदर ना ज़्यादा थोड़े फ्रेम ड्रॉप्स हो जाते हैं एंड इवन थोड़ा टेम्परेचर भी कंट्रोल नहीं कर पाती, और काफ़ी सारे लोगों को यही शिकायत है और मुझे भी अभी जो है इस अपडेट से थोड़ी सी प्रॉब्लम है। अब एक चीज़ और आपको दिखाता हूँ, मैंने जब Android 13 Evolution X का ROM ट्राई किया था तब एक ना इशू मेरे को देखने को मिला था। एज यू कैन सी यहाँ पे अगर आप नोटिस कर पा रहे हो, यहाँ पे जो फ्लिकरिंग आपको देखने को मिल जाती है डिस्प्ले के अंदर, एज यू कैन सी ऊपर आप यहाँ पर नोटिस करोगे तो ये ना इसी ROM के ऊपर भी प्रेजेंट है। अगर आपके पास भी, अगर आपने Android 13 इंस्टॉल किया है उसके अंदर था ये इशू, एंड जब मैंने इसको क्लीन फ्लैश किया Android 12 को तो इसके ऊपर भी ये इशू आ चुका है। तो आप मेरे को कमेंट्स में बताना कि आपको ये इशू देखने को मिला या फिर नहीं आपके फ़ोन के अंदर। बाकी ये जो गेम प्ले है इसका हाईलाइटेड वर्जन आप दूसरे चैनल के ऊपर चेक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो इस चैनल को, एंड मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ।